उसके लिए प्रधान मंत्री देखें बोल रहे हैं सब्सक्राइब आजका ये बजेट इंट्रिम बजेट तो है ही लेकिन ये बजेट इंक्लूजीव और इनोवेटिव बजेट है इस बजेट में कंट्यूनुटी का कॉन्फिडेंस है ये बजेट विक्सीद भारत के चार स्थम युवा, गरीब, महिला और किसान सभी को एमपावर करेगा निर्मलाजी का ये बजेट देश के भविश के निर्मार का बजेट है इस बजेट में 2047 के विक्षिद भारत की निव को मजबूत करने की गारंटी है मैं निर्मलाजी और उनकी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूं साथियों इस बजेट में युवा भारत की युवा आकांग्षाओं का भारत की यंग एस्पिरेशन्स का प्रतिमिम्भ है बजेट में दो महत्पपूर्ण नीने ले गए है रिसर्च और इनोवेशन पर एक लाग करोड रुपय का फंड बनाने की गोशना की गई है बजेट में स्टार्ट अप्स को मिलने वाली टैक्स शुट के विस्तार का भी एलान किया गया है साथियों इस बजेट में फिस्कल डेफिसिट को नियंत्रण में रखते हुए केपिटल एक्सपेंडिचर को ग्यारा लाख ग्यारा हजार एक सो ग्यारा करोड रुपय की एतिहासिक उंचाई दी गई है अर्थ साथियों की भाशा में कहें तो एक प्रकार से स्वीट स्पॉट है इससे भारत में 21 सदी के आधुनिक इंफ्रास्ट्रेक्टर के निर्मार के साथ ही युवांओं के लिए अंगिनत रोजकार के नए अवसर तयार होंगे बजेट में बंदे भारत स्टेंडर की 40,000 आधुनिक बोगियात बनाकर उन्हें सामाने यात्री ट्रेनों में लगाने का एलान किया गया है इससे देश के अलग-अलग रेल रूट पर करोड़ों यात्रियों में आराम दायक यात्रा का अनुभव बढ़ेगा साथियों हमें बड़ा लक्ष ताय करते हैं उसे प्राप्त करते हैं और फिर उससे भी बड़ा लक्ष अपने लिए ताय करते हैं गरीबों के लिए हमने गाओं और शहरों में चार करोड चे अधिक घर बनाए अब हमने दो करोड और नए घर बनाने का लक्ष रखा है हमने दो करोड महिलाओं को लग्पती दीदी बनाने का लक्ष रखा था अब इस लक्ष को बढ़ा कर तीन करोड लग्पती दीदी बनाने का कर दिया गया है आईश्मान भारत योजना ने गरीबों की बहुत मदद की हैं अब आंगनवाडी और आशा वरकर उन सब को इस योजना का लाब मिलेगा साथियों इस बजेट में गरीब और मद्दमबर को एमपावर कर दे उनके लिए आएके नए आउसर बनाने पर भी बहुत जोड दिया गया है रूप्टॉप सोलर अभ्यान में एक करोर परिवारों को सोलर रूप्टॉप के माध्यम से मुप्त बिजली प्राप्त होगी इतना ही नहीं सरकार को अतिरित बिजली बेच कर लोगों को पंदरा से बीस हजार प्रतिवर्ष की आई भी होगी और हर परिवार को होगी साथियों आज जीस इंकम टैक्स रेविशन स्कीम की गोशना की गई है उससे मद्द्वर के करीब एक करोर लोगों को बड़ी राहत मिलेगी पिछली सरकारों ने सामान्य मानवी के सिर पर दसकों से ये बहुत बड़ी तलवा लटका कर रखी थी आज इस बजेट में किसानों के लिए भी बहुत महत्वपों और बड़े निर्ड़े लिए गए नेनो डियेपी का उप्योग हो पशुओं के लिए नई योजना हो पी एम मत्से संपधा योजना का विस्तार हो और आत्मन निर्भर ओयल सीड़ भ्यान हो इससे किसानों की आय भड़ोगी और खर्च कम होगा मैं एक बार फिर सभी देश वास्यों को इस अइतिहासिक बजेट के लिए शुपकामनाय देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद